नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे Chocolate cake, वो भी बिना चॉकलेट के। तो बनाएँगे हम कोको पाउडर से और इसे हम बिना अंडा का बनाएँगे और बिना ओवन का बनाएँगे। सबसे पहले हम एक बर्तन में लेंगे एक चौथाई भाग रिफाइंड ऑयल, जो बिना स्मेल का हो। आधा कप लेंगे पिसी हुई चीनी और उसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। मिक्स करते हुए हम इसमें डालेंगे वनीला एसेंस आधा चम्मच, तो उसे भी मिक्स कर लेंगे इसमें अच्छी तरह से। इसके बाद लेंगे हम आधा कप दही, तो दही को हम भी डाल करके इसे फेंटेंगे अच्छी तरह से। और इसके बाद हम सूखी जो सामग्री है वो डालेंगे, जैसे कि हमारा एक कप मैदा हो गया और तीन बड़े चम्मच हम कोको पाउडर डालेंगे। आज इसी से हम Chocolate cake बनाएंगे। साथ में हम चुटकी भर नमक लेंगे और बेकिंग पाउडर लेंगे हम एक चम्मच और आधा चम्मच लेंगे बेकिंग सोडा। उसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसमें हम मिलाएंगे और अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके हम दूध डालेंगे। जितना ज़रूरत हो उतना ही दूध डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो इस तरह से ये मेरा पास है एक छोटा कप से एक कप दूध, तो इस तरह से डाल करके इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब हम केक टिन में बटर पेपर डाल के ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल डाल करके हम ग्रीस कर लेंगे चारों साइड भी। और इस तरह से ग्रीस करने के बाद इसको पोर कर लेंगे। ये हमारा जो बैटर है केक का, ऐसे पोर कर लेंगे डाल करके अच्छी तरह से। और फिर इसे हम टैप कर लेंगे एक दो बार, ताकि हमारा जो एयर है वो एयर बबल निकल जाए और स्मूथली इसमें हमारा केक का बैटर आ गया है। तब एक कढ़ाई में हम एक प्लेट रख लेंगे और गर्म करने के बाद इसे भी हम ढक करके कम से कम 40 से 45 मिनट इसे हम बेक करेंगे। तो इसे हम चेक कर लेंगे 45 मिनट के बाद। देखिए हमारा पिक बिल्कुल साफ़ है, नीट एंड क्लीन है, यानी हमारा केक जो है वो रेडी हो गया है। तो उसे हम निकाल लेंगे। अब बनाएंगे इसके ऊपर थोड़ा गार्निश करेंगे, इसका एक चॉकलेट गनाश बनाएंगे। तो आधा कप हम पिसा हुआ चीनी लेंगे और दो चम्मच लेंगे हम कोको पाउडर और उसे हम मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे हम एक चम्मच भर करके अरारोट या आप डालिए कॉर्नफ्लोर, जो भी आपके पास है, कि वो आपको थिक करेगा ये। उसे भी डाल करके हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम दूध डालेंगे। दूध भी हम इसी तरह से थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगे और आधा कप ये दूध इसमें डाल लेंगे हम। ये अच्छी तरह से देखिए मिक्स हो गया है। पूरा दूध डाल करके अच्छी तरह से इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। तो अब इसे हम गैस पे चढ़ाएँगे बिल्कुल धीमी आंच पे और साथ में डालेंगे एक बड़ा चम्मच बटर। इससे क्या होगा, इसमें ग्लेज आएगा अच्छा। तो इसे धीमी आंच में हम पकाएँगे कम से कम दो मिनट तक। तो इस तरह से ये पकते हुए देखिए कितना अच्छा ये बन गया, स्मूथ सा बन गया है। ये हमारा गनाश, चॉकलेट गनाश। तो ये हमारा रेडी हो गया है। केक भी हमारा ठंडा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, किसी जाली के ऊपर हम केक के ऊपर का जो बटर पेपर है उसे निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद ही आप इस पर ये पोर कीजिएगा। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया केक बना है, बहुत ही सॉफ्ट बना है, कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो अब ये नेट के ऊपर रख करके बड़ा प्लेट के ऊपर और धीरे धीरे सब ये चॉकलेट गनाश जो है उसे हम पोर करेंगे और इसको टच नहीं करेंगे, ऊपर से ही डालते जाएंगे चारों साइड अच्छी तरह से। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से कवर अप हो गया है चारों साइड से। जो भी एक्स्ट्रा है वो नीचे प्लेट में गिर जाएगा। और दो तीन मिनट के बाद इसे आप फ्रिज में रख दीजिए, कम से कम दो घंटा के लिए सेट होने के लिए। उसके बाद निकालिए फ्रिज से और उसमें आप मनचाहा जो भी डेकोरेशन करना है आपको वो कीजिए। तो ये चॉकलेट बिस्किट है। तो ये इस तरह से आप जैसे भी आपका मन हो उस तरह से आप इसमें जेम्स के साथ सजा दीजिए। और ये केक बन करके Chocolatecake तैयार है। अगर आपको अच्छी लगे तो सपोर्ट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।